Hello everyone, welcome to our channel, this is Srishti Agarwal. तो मैं आप सभी कक्षा छः व सात के स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई हूँ प्रभा सब्जेक्ट इंग्लिश की वर्कबुक के सॉल्यूशन, जिसमें हमने काफ़ी सारी worksheet के सॉल्यूशन देख लिए। यहाँ पर आगे बढ़ते हुए देखेंगे worksheet 69 से कंटिन्यू। तो यहाँ क्वेश्चन फर्स्ट है worksheet 69 का, sequence this picture and write description about them to complete the story. आपको यहाँ पर सीक्वेंस करेक्ट करना है पिक्चर्स का और क्या करना है, कंप्लीट स्टोरी मेक करनी है। जैसे देखिए सीक्वेंस सबसे पहले फर्स्ट ये हो जाएगा, देन सेकंड ये हो जाएगा, थर्ड इस तरह से हो जाएगा, फोर्थ इस तरह से हो जाएगा। सेंटेंस बनाने हैं। Father and daughter found a broken swing, उनको एक टूटा हुआ झूला मिला। देन वो क्या करेंगे, they fix the rope and swing, उन्होंने फिक्स किया रोप और स्विंग को, और the swing is ready and they were happy, और जो झूला है वो तैयार था और जो तैयार है और वो बहुत हैप्पी हैं। नेक्स्ट हो जाएगा the daughter is happy to swing, और वो जो उसकी बेटी है फादर की, वो बहुत खुश है झूले से। तो इस तरह से आपको यहाँ पर मेक करने थे सेंटेंसेस और सीक्वेंस को। तो ये डन होता है worksheet 69 का सॉल्यूशन। अब देखेंगे worksheet 70, जिसमें है write the appropriate pronoun in the blanks. आपको अप्रोप्रिएट प्रोनाउन का यूज़ करना है। प्रोनाउन जो सब नाम बोलते हैं, जिनको जो संज्ञा शब्द के लिए यूज़ किए जाते हैं, संज्ञा शब्द के स्थान पर यूज़ किए जाते हैं, उन्हें बोला जाता है प्रोनाउन। तो देखिए रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन यहाँ पर देखेंगे, जिसमें होता है herself, himself, itself, है ना। तो इस टाइप के आपने देखे होंगे, ये होते हैं रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, जो प्रोनाउन का एक पार्ट होता है। तो जैसे यहाँ पर है ही इंजॉयड द पार्टी, अब ही के लिए यूज़ करेंगे हिम का, बट यहाँ पर रिफ्लेक्सिव है तो हम यूज़ करेंगे सेल्फ का भी, तो हिम सेल्फ हो जाएगा। इसी तरह से Lakshmi looked at herself in the mirror, Lakshmi girl है तो हर का यूज़ करेंगे, तो गर्ल के लिए तो हर सेल्फ हो जाएगा। Lakshmi looked at herself in the mirror, उन्होंने उसने अपने आप को देखा मिरर में। Did you make this yourself, तो तुम क्या बना सकते हो तुम खुद के द्वारा, तो यहाँ पर खुद के द्वारा के लिए हो जाएगा yourself. The dog ran itself, अब किसी भी जानवर के लिए आप यूज़ करते हैं ही शी का यूज़ नहीं करते हैं, इट का यूज़ करते हैं, तो इट के लिए हो जाएगा इट, देन सेल्फ का यूज़ करेंगे क्योंकि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का यूज़ करेंगे हम। तो इस तरह से यहाँ पर हो जाएगा the dog ran itself into the fence. अगला सेकंड है fill in the blanks with the correct words. आपको करेक्ट वर्ड्स के साथ में ब्लैंक्स को फिल करना है। She scored the two goals all by herself, उसने स्कोर की टू गोल खुद के द्वारा, सभी खुद के द्वारा। Have you made the card yourself, क्या तुमने ये तुम खुद ने बनाया है कार्ड, खुद के द्वारा बनाया है, तो यहाँ पर हो जाएगा योर सेल्फ यू के लिए। He himself choose the subject, उसने खुद के लिए एक सब्जेक्ट चूज़ किया। तो इस तरह के सेंटेंसेस में आप यूज़ करते हैं हमेशा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का। The boys themselves choose the schools, है ना? तो इस तरह से आप पर बॉयज़ के लिए हो जाएगा देम सेल्स क्योंकि प्लूरल है। आई my self आई के लिए हो जाएगा myself myself planted all these plants तो मैंने खुद के द्वारा लगाए हैं ये सारे प्लांट मैंने खुद से ये लगाए हैं सारे प्लांट। अपन बोलते हैं ना रेगुलर लैंग्वेज में, मैं ये खुद से कर रहा हूँ, मैं ये खुद कर सकता हूँ, क्या तुम, तुम्हारे द्वारा ये कर सकते हो, तुम्हारे द्वारा किया जा सकता है। तो इस तरह से सेंटेंस में रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का यूज़ होता है। तो ये डन होता है सिक्सटी सेवेंटी worksheet का सॉल्यूशन। आप देखेंगे worksheet sorry formative assessment ten का सॉल्यूशन। तो फॉर्मेटिव असेसमेंट सॉल्यूशन देखने से पहले अगर आपने इससे पहले की worksheet नहीं देखी तो आप तुरंत से देखें सारी worksheet को, क्योंकि सारी worksheet आप देखेंगे तभी आपको असेसमेंट के सॉल्यूशन ईजी लगेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो पिछले worksheet से रिलेटेड ही पूछे जाते हैं। तो आप आंख बंद करके आंसर कर सकते हैं अगर आपने सभी worksheet के सॉल्यूशन देख रखे होंगे तो। तो अगर नहीं चेकआउट करे हैं तो आप हमारी चैनल की प्लेलिस्ट से चेकआउट कर सकते हैं और तुरंत से चैनल को सब्सक्राइब कर देना है ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन फटाफट से मिल सके और फटाफट से आप सॉल्यूशन को डन कर सको। तो क्वेश्चन है यहाँ पर first tick the correct option to complete the sentence my family spend Diwali together it was a क्या है जॉयफुल डे। मेरी फैमिली ने दिवाली साथ में मनाई, ये एक बहुत ही प्रसन्नतापूर्वक डे था। Tick the correct verb to complete the sentence. Tick करनी है आपको वर्ब को। Mister Sharma blank the children because they were playing in the rain. Mister Sharma ने चिल्लाया चिल्ड्रन बच्चों पर क्योंकि वो खेल रहे थे बारिश में। तो यहाँ पर हो जाएगा स्कॉल्डेड। अगला है tick the correct pronoun to complete the sentence. Pronoun को फिल करना है यहाँ पर। The buffalo ran into the tree itself. तो बफेलो के लिए हो जाएगा जानवर के लिए यूज़ करते हैं, हमने पहले पहले भी डिस्कस किया है इस चीज़ को। जानवर के लिए हमेशा यूज़ करते हैं प्रोनाउन का इट का। अब यहाँ पर चूंकि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का यूज़ होगा क्योंकि the buffalo ran into the tree itself, buffalo भागा ट्री की ओर खुद से, इट सेल्फ हो जाएगा तो यहाँ पर ठीक है, सेकेंड फॉर्म सेकेंड जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला है tick the thing that you will do before leaving your house to go to school. जो आप ऐसी चीज़ के बारे में बताइए जो आप लेकर जाते हैं अपने घर को छोड़ने के बाद, uh, आपकी जब स्कूल जाते हैं घर को छोड़ने से पहले क्या लेकर जाते हैं आप? पैक your bag. आप क्या करते हैं? अपना बैग को पैक करते हैं। तो इस तरह से यूज़ करना था। अगला है read the given lines of poem, answer the following question five six seven. Five six seven question का आंसर देना है। सबसे पहले रीड करेंगे इस पोइम को, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिसके आपको आंसर करने हैं। I like to hear the school bell ring. मुझे पसंद है स्कूल की जब घंटी बजती है। And see the children get in line, और बच्चों को मैं देखता हूँ चिल्ड्रन लाइन में, है ना। Then we go marching past the teacher, marching past करते हैं। And the path so straight and tall and fine. ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर ये पोएम भी दे रखी है। अब क्वेश्चन है what happen when the school bell rings. क्या होता है जब स्कूल की घंटी बजती है? तो स्कूल की घंटी होने पर हमारी प्रार्थना सभा असेंबली लगती है, लंच होता है, स्कूल ऑफ होता है यानी छुट्टी होती है। ठीक है, तो ये तीनों चीज़ें होती हैं।
अगला है when do you stand in line in your school. जब आप लाइन में खड़े होते हैं तो क्या, क्यों खड़े होते हैं आप लाइन में? इन असेंबली, आप प्रार्थना सभा के लिए खड़े होते हैं लाइन में। नेक्स्ट है what do you like about your school, क्या आपको पसंद है स्कूल के बारे में? तो I like school building, मुझे बिल्डिंग पसंद है। आप लिख सकते हैं I like school ground, I like school teachers, तो कुछ भी आप लिख सकते हैं स्कूल के बारे में। नेक्स्ट है write four sentence about the given picture. ये गिवन पिक्चर आपको जो दे रखी है इसके आपको फोर सेंटेंस लिखने हैं। जैसे देखिए एक फार्मर है जो क्रॉप्स, जो क्रॉपिंग कर रहा है, यानी जो ग्रोइंग क्रॉप्स, फसलों को उगा रहा है, काऊ है, हैन है, बर्ड है। तो आप सेंटेंस बना लीजिए, there is a farm, यहाँ पर एक खेत है, the farmer is farming, जो फार्मर है वो फार्म कर रहा है, ग्रोइंग क्रॉप्स है ना, और उगा रहा है क्रॉप्स को, फसलों को। The cow is grazing a grass, cow क्या खा रही है, घास खा रही है। The bird is chirping, bird चिल्ला रही है। तो इस तरह से आपको सेंटेंस लिखने थे, ठीक है। <clears throat> तो ये डन होता है वर्क फॉर्मेटिव असेसमेंट टेन का सॉल्यूशन। अब देखेंगे worksheet 71, जिसमें given below the are some interview question, make a pair with your friend and interview with her, write his her response in space provide, draw his her picture. आपको एक इंटरव्यू के क्वेश्चन देने हैं जो कि आपको my friend के ऊपर दिया हुआ है। आपके फ्रेंड से आपको पूछना है उसकी पर्सनल डिटेल्स, ठीक है, और आपको लिख देना है यहाँ पर, और उसका जो पिक्चर है वो भी आप यहाँ पर चिपका सकते हैं। What is your name, आप पूछेंगे अपने फ्रेंड से तुम्हारा नाम क्या है, तो वो बताएगा my name is श्रुति, मेरा नाम श्रुति है। How old are you, कितने साल की हो? I am six year old. Where do you live? I live in Delhi. What is your favourite colour? My favourite colour is red. What is your favourite game? My favourite game is kabaddi. Which is your favourite movie? कौन सी मूवी फेवरेट है? My favourite movie is Taare Zameen Par. Who is your best friend? My best friend is Kriti. What do you want to become when you grow up? क्या बनना चाहते हो जब आप बड़े हो जाओगे? तो when I grow up then I want to become a engineer, मैं इंजीनियर बनना चाहता हूँ। एन इंजीनियर हो जाएगा यहाँ पर, आपको एन लिख देना है। ओके, तो यहाँ पर करेक्ट कर देना है आपको एन, क्योंकि ए ई आई ओ यू से पहले होता है एन का यूज़। ओके, तो ये डन होता है worksheet 71। अब देखेंगे worksheet 72, जिसमें है listen to your teacher dictating a paragraph about the picture given below, write the sentence. आपको डिस्कस करना है, लिसन करना है आपका जो टीचर बोल रहे हैं दिए गए पैराग्राफ के बारे में, पिक्चर के बारे में, आ, और पैराग्राफ राइट डाउन करना है, सेंटेंस राइट डाउन करने हैं। तो यहाँ देखिए एक फेयर टाइप पिक्चर दी गई है फेयर की, जिसमें देखिए मदारी आ, बंदर को बंदर से नाच दिखा रहा है, magic man show magic show दिखा रहा है, बलून वाला बलून बेच रहा है, झूले लगे हुए हैं, जियांट व्हील लगा हुआ है, टेंपल है, कुछ बच्चे खरीदारी कर रहे हैं। तो इस तरह से यहाँ पर आपको कम्प्लीटली फेयर का एक दृश्य दिखाया गया है। तो आपको एक पैराग्राफ लिखना है इसके बारे में। There is a fair in the village, एक गांव में यहाँ पर फेयर हो रहा है, मेला है। There are many shops of sweets and toys, sweets और टॉयज़ की यहाँ पर शॉप्स हैं। There are some children swing on giant wheel, कुछ बच्चे जो जियांट व्हील पर झूल रहे हैं। A magic man showing magic for the children, जो जादूगर है वो मैजिक दिखा रहा है। नेक्स्ट हो जाएगा there is a temple near the fair, और फेयर के पास में एक टेम्पल है। तो इस तरह से आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो ये डन होता है worksheet 72। तो यहाँ पर हमने देखा worksheet 72, 71, formative assessment 10, worksheet 70, worksheet 69 की सॉल्यूशन। उम्मीद है आपको सभी सॉल्यूशन अच्छे से समझ आ रहे होंगे। आगे भी हम सॉल्यूशन देखते रहेंगे और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस आपकी कक्षा से रिलेटेड देखते रहेंगे। तो जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।